दोस्तों, अगर आपका भी मिक्सर का जार जो है वो यहाँ से लीकेज करता है, पानी जार से टपकता है, या फिर आपके जार में चाल आ गई है कुछ इस तरह से जैसे इसमें है, आप देख सकते हैं यहाँ पर कितनी ज़्यादा यहाँ पर इसमें चाल है, ठीक है। तो इसको ठीक करने के लिए आपको इसको यहाँ पर कपलर को खोलना होता है। कपलर को खोलना काफ़ी ज़्यादा आसान है। इसके लिए आपको बस यहाँ पर आप इसको या तो हाथ से या फिर प्लास वगैरह से इस तरीके से रोक लें इसे, ठीक है। इसके बाद आप इसको सीधी टाइट साइड को क्लॉकवाइज आप इसको घुमाएं, ठीक है। उल्टी तरफ को घुमाएंगे तो ये नहीं खुलेगा, ये टाइट होगा, ठीक है। अगर आप इधर को खोलेंगे तो ये आसानी से घूमकर इस तरफ को ये खुल जाता है। और इस तरह से आप अपने कपलर को यहाँ से खोलकर अलग कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर जरूर करें।